हेलो एवरिवन वैलकम टू जूनियर जोगराफर यूट्यूब चैनल आज हम इस वीडियो में बात करेंगे पिछली वीडियो पर पूँछे गए एक कोशन के बारे में पिछली वीडियो जो कि हमारे थी प्रत्वी क्या करती उस वीडियो पर एक कोशन पूछा गया कि chicken with the difference between shape and size of the earth चलिए अर्थ के shape and size में difference जानने से पहले हम जानते हैं कि what is the difference between shape & size shape and size के बीच में क्या difference होता है ? साथ ही अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया होग थो कर लिजिए क्योंकि Trump अंकल भी कुछ ऐसा ही आप लोगों को बोल रहे हैं तो शेप एंड साइज का एक्चुल मिनिंग क्या होता है इसके लिए हम हेल्प लेंगे Oxford Dictionary of English Language की तो Oxford Dictionary के एकोर्डिंग शेप का मीनिंग है The form of the outer edges or surfaces of something जैसे की rectangular shape तो इसका हिंदी में मतलब हुआ कोई भी object या वस्तूप अपनी बाहरी surface या धरातल की वज़े से जैसी हमको दिखती है वही उसकी shape कहलाती है शेप को हिंदी में आकरती कहते हैं जैसे की प्रिथ्वी के आकरती गोलाब है जैसे की इस पिक्चर में आप दिख सकते हैं पहली shape प्रिमेडिकल शेप है तीसरा एक बॉक्स है यह रैड कलर का जो है कौन हो गया जैसे की हम पर तड़े में लगाते हैं कौन शेप और पांच हुआ भी एक बॉक्स है और ग्रिन कलर में यह बॉल है इतरह से यह भी डिफरेंट टाइप की शेप्स आपके सामने हैं और साथ के honestly जरुए जो इनकी बारी सर्फेस है बारी सर्फेस अलग अलग होने की वजाए से हमको इस सारी sheets अलगation रही है सबी क्या करती दूसरे से डिफरेंट है क्योंकि ज मेंका ओटर सर्फेस है वो डिफेंट है चलिये तो हुआ शेप अब बात करते हैं वाटिज द्मीनिग व साइज सो एकॉर्डिंग टू ओक्सफोर्ड इक्षिनरी साइज टेल्स यू हाव लार्ज और स्मॉल अपर संग और थिंग इस साइज को हिंदी में हम कहते हैं आकार तो आकार हमको बताता है कि कोई भी वस्तू कितनी छोटी है या कितनी बड़ी है इस इमेज को देखकर आप अराम से पैचान सकते हैं कि वाट इस डिफ्रेंस बिट्विन शेप और साइज जितने भी यह सारे बटन हैं इन सब की जो शेप है वो कैसी है वो एक राउंड या सर्कुलर शेप है लेकिन आप देखेंगे कि इन सब का जो साइज है वो डिफ्रें सकती है वो यह के शेप सेम हो सकता है लेगिन जसरी नहीं कि उनका साइज भी सेम हो यह कुछ और फिगरस हैं जिनको देखकर से थे हैं कि सबकी शेप यह लिक्वाइब साइज दिफरेंट है। यह बसेज हैं शेप लगबक सेज बट साइज दिफरेंट तीनों कब की शेप एक जैसी है पर साइज दिफरेंट है। है। So, let's come back to our main topic which is difference between Twin Shape and Size of the Earth जहां तक बात Shape of the Earth या पृत्वी की आकरती की है उसका लिंक इस वीडियो के Description में Available है क्योंकि पृत्वी के आकरती कैसी है उसको हम पहले ही डिसकस कर चुके हैं उस वीडियो को देखिए और जानिए कि पृत्वी के आकरती कैसी है और क्यों है रही बात Size of the Earth या पृत्वी के आकर की तो उसके लिए हम Size की जगे है Dimension of the Earth या पृत्वी का आयाम कहना ज़्यादा सूटेबल होगा इस चार्ट के हैब से हम अर्थ के Dimension के बारे में जानेंगे जैसे कि चार्ट से हमको साफ शो हो रहा है कि जो Land Surface of the Earth है वो पृत्वी के टोटल सर्फेस का 29.2% है यानि कि जो बैठता है 14.9 करोड क्लूमीटर स्क्वाइर जो Water Surface है यानि कि जो जल फैला हुआ है वो पृत्वी के कुल सर्फेस के 70.8 प्रतिशत 70.8% एरिया पर फैला हुआ है जो कि कुल कैलकुलेटिट होता है 36.1 करोड क्लूमीटर स्क्वाइर अगर हम बात करें Equatorial Circumference जिसकों कि हम हिंदी में कहते हैं विश्वत रेकिया परीमिती तो वो है 40,075 क्लूमीटर यानि कि 24,901 मील अगर बात करें Maridional Circumference तो वो है 40,009 क्लूमीटर या 24,860 मील तो विश्वत रेकिया परीमिती या Equatorial Circumference का मतलब सिंपल सा है कि अगर हम विश्वत रेखा से होते हुए दुनिया का चकर लगाते हैं जैसे कि सपोज विश्वत रेकिया फिलाल अफरीका से उकर जाती है और हम विश्वत रेकिया होते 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 अमरीका पहुंच जाते हैं फिर राश्टर लेकिया के उपर से होते हुए वापस अफरीका में उसी पॉइंट पराते हैं तो वो जो डिस्टेंस होगी वो कहलाएगी विश्वत्रेगी परीधी same goes for meridional circumference या polar circumference या दुरूविय परीधी यानि दुरूविय परीधी नापने के लिए हमको पहले नौर्थ पोल से चलना होगा और हम पोलवार्ट चलेंगे पोलवार्ट होते वे अफरीका से गुजरेंगे बाकी यूरोप पहुँचने के बाद हम दूसरी और से नौर्थ पोल के और चलेंगे तो ये जो डिस्टेंस होगी या दूरी होगी ये कहलाएगी polar circumference पर्थिव का जो equatorial diameter है या विश्वत्रे के व्यास है उसकी value है 12756.3 km या 7926.4 मिल अगर हम बात करें diameter क्या होता है तो diameter का simple सा meaning ये है कि अगर हम विश्वत्रेखा पर किसी एक point पर खड़े हैं और उस point से हम एक hall बनाते हैं एक चिद्र बनाते हैं जो की पर्थिवी के दूसरे चोर पर जाकर निकलता है तो उस hall की जो लंबा ही होगी वो होगी 12756.3 km और जो पर्थिवी का polar diameter है या धूवी व्यास है उसकी value है 12714 km या 7900 माईल तो हम easily देख सकते हैं कि जो हमारा विश्वत्रेखा व्यास है वो polar व्यास के मुकाबले जादा है उसकी वज़े ये है कि जो पर्थिवी है वो अपने द्रुवो पर या polar region में चप्टी है जो कि हम shape of the earth वीडियो में आराम से जानेंगे कि ऐसा क्यों है तो जहां तक बात हुई what is the difference between shape and size of the earth तो shape का मतलब simple सा यह है कि हमारे पिट्थिवी हमको किस तरह की दिखती है उसकी आकरती कैसी है तो उसकी आकरती गोलाब है या जियोईड है और जहां तक बात आकार का है तो आप सोच सकते हैं कि जो पिट्थिवी का total surface area है वो है 51 करोड किलोमेटर square तो आप सोच सकते है कि पिट्थिवी का size कैसा है पिट्थिवी का size एक इतनी बड़ी हमारे पास ball हो जिसका कि size यानि कि जो उसका outer surface हो वो 51 करोड किलोमेटर square हो तो वो पिट्थिवी के आगार के बराबर होगा तो मेरा मानना है कि अगर अभी भी कोई confusion आपके mind में हो कि difference क्या है shape and size में प्लीज डू ask me and if you want video on any other topic please just comment in the comment section and don't forget to share this video thank you so much